हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल ccc wifi study पर। आज की इस क्लास में आप सभी के लिए 35 क्वेश्चन होंगे और ये सभी प्रश्न आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक जरूर देखें। तो जो भी बच्चे आ चुके हैं क्लास में, आप सभी क्लास को शेयर करें ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर सकें। और आप सभी को बता दें, ट्रिपल सी एग्जाम के लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट आप लोग करते रहें। मॉक टेस्ट करने के लिए आप सभी W W W dot triple C wifi dot com पर जा सकते हैं। वहां पर आपको ढेर सारे ऑनलाइन मॉक टेस्ट हिंदी और इंग्लिश में मिल जाएंगे। साथ ही साथ वहां से आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर और उनके पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। और इस वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जहाँ से आप विजिट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, आप सभी को जवाब करना है। पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, कैल्क में फंक्शन विजार्ड ओपन करने की शॉर्टकट की कौन सी होती है। ठीक है, कैल्क में फंक्शन विजार्ड ओपन करने की शॉर्टकट की आपको बतानी है। तो यहाँ पर कौन सा आपका राइट आंसर होगा बताइए। फंक्शन विजार्ड ओपन करने की शॉर्टकट की क्या होती है, पहले क्वेश्चन का आपको जवाब करना है। राइट आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर डी, कंट्रोल के साथ में आपको एफ टू प्रेस करना होता है, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में आपसे पूछा है, Libreoffice कैल्क में करंट सेल की चौड़ाई बढ़ाने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि Libreoffice कैल्क में जो करंट सेल है उसकी चौड़ाई अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो कौन सी शॉर्टकट की आपको इस्तेमाल करनी होती है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, अल्टर के साथ में राइट एरो आपको प्रेस करना है तो जो करंट सेल होगी उसकी चौड़ाई बढ़ेगी, और अगर आप अल्ट के साथ में लेफ्ट एरो प्रेस करेंगे तो चौड़ाई कम होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको आंसर करना है, Libreoffice कैल्क में करंट सेल की चौड़ाई कम करने के लिए क्या शॉर्टकट की होती है। जैसा कि अभी हमने आपको बताया, करंट सेल की चौड़ाई अगर कम करना है तो आप कौन सी की प्रेस करेंगे, फिर आपको अल्ट के साथ में लेफ्ट एरो प्रेस करना होगा। अल्ट के साथ में लेफ्ट एरो से क्या होगा, चौड़ाई कम होगी, और अल्ट के साथ में राइट एरो से चौड़ाई बढ़ेगी। जो भी आपका कॉलम होगा उसकी चौड़ाई को आप बढ़ा सकते हैं और कम कर सकते हैं। अगला प्रश्न आपको बताना है और यहाँ पे पूछा है, कैल्क स्प्रेडशीट में किसी सेल के कॉलम लेटर और रो नंबर का कॉम्बिनेशन कहलाता है। यानी कि कैल्क स्प्रेडशीट में किसी सेल के कॉलम लेटर और रो नंबर का कॉम्बिनेशन क्या कहलाता है, तो उसे कहते हैं सेल रेफरेंस। जैसे किसी कॉलम का नेम है वी, एक कॉलम है जिसका नाम क्या है, वी है, और एक रो है जिसका नाम है 4, है ना, क्योंकि रो जो होते हैं वो नंबर से दिखाए जाते हैं 1 2 3 4 करके, कॉलम जो होते हैं आपके वो ए बी सी करके दिखाए जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, एक कॉलम लेटर और एक आपका रो नंबर जो होता है, जैसे कि यहाँ पे we four हो गया, तो ये क्या हो गया है, ये आपकी सेल का रेफरेंस हो गया है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। सेल रेफरेंस के नाम से जानते हैं, इसको ध्यान रखना है, ठीक है। यानी कि ये सेल का आपका क्या होता है, एड्रेस होता है, सेल का एड्रेस होता है, ठीक है। V four, V five, V six ऐसे करके आपका सेल एड्रेस होता है, इसको ध्यान रखना है, ये सेल रेफरेंस के नाम से जाना जाता है। अब आपको यहाँ पर बताना है अगले क्वेश्चन में कैल्क एक्सप्रेशन। यहाँ पर देखिए आपके सामने एक फॉर्मूला है, ठीक है, इक्वल हंड्रेड, उसके बाद अपान मल्टीप्लाई यहाँ से फाइव से आपको करना है, तो इसका आंसर आपको बताना है, इसका रिजल्ट कितना होगा, ठीक है, इसका आंसर कितना होगा। आप सभी बच्चे जल्दी से जवाब करें। और जितने भी फार्मूले हैं वो सब हमने अलग से पढ़ाए हैं, एक आपको क्लास दी है Libreoffice की जो प्लेलिस्ट है उसमें जाकर के आप सभी क्लास देख सकते हैं। जो भी कैल्क से इंपॉर्टेंट फार्मूले हो सकते हैं वो सारे हमने उसमें कवर किए हैं, तो आप सभी वहां से प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे आपके एग्जाम में जो कि फार्मूलों से संबंधित होंगे। तो वहां पर सभी हमने बताए हैं, आपको भी प्रैक्टिकल समझाए हैं तो आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर कितना होगा, ऑप्शन पहला हंड्रेड आपका यहाँ पे जवाब होगा। देखिए सबसे पहले क्या करेगा, यहाँ पे हंड्रेड को डिवाइड करना होगा फाइव से, क्योंकि हंड्रेड अपान फाइव है तो फाइव से हमें डिवाइड करना होगा। हंड्रेड को अगर आप डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे ट्वेंटी आएगा, पाँच से अगर आप सौ को काट देंगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी आएगा, और ट्वेंटी में फिर मल्टीप्लाई हमें कराना होगा फाइव से, तो अगर हम ट्वेंटी और फाइव का मल्टीप्लाई कराते हैं तो हमारा आंसर होगा हंड्रेड। तो सवाल का जवाब क्या होगा, सौ हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑप्शन पहला। अब आपको अगला क्वेश्चन बताना है और यहाँ पर आपसे पूछा गया है इक्वल राउंड ट्वेंटी दशमलव नाइन फाइव फोर कामा टू, तो इसका मान कितना होगा, आप सभी को आंसर करना है, इसका आंसर कितना होगा। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन पहला। देखिए यहाँ पर क्या दिया है, राउंड, इसके बाद में ट्वेंटी दशमलव, ठीक है, नौ पाँच और चार कामा दो, यानी कि हमें अब क्या करना है, दशमलव के बाद में हमें दो ही वैल्यू रखनी है, नौ और फाइव, ठीक है। अब यहाँ से हमें चार को हटाना है और हमने आपको बताया जो संख्या यहाँ से हट रही है अगर वो संख्या फाइव है या फाइव से बड़ी है तो क्या करना पड़ेगा, हमें एक यहाँ ऐड करना पड़ेगा। लेकिन अगर वो फाइव से छोटी है तो हमें कुछ नहीं करना होगा, वही संख्या उतार देनी होगी। तो यहाँ देखेंगे चार जो है वो फाइव से छोटा है तो हमें यहाँ पर केवल बीस दशमलव नौ और पाँच लिख देने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा बीस दशमलव नौ और पाँच। चलिए क्वेश्चन नंबर अब नेक्स्ट आपको बताना है और यहाँ से आपसे पूछा है कैल्क में इक्वल लेफ्ट Libreoffice कैल्क और यहाँ पे कॉमा सेवन, अब ये मान आपसे पूछा है, यानी कि इसमें क्या आंसर होगा, क्या रिजल्ट होगा, वो आपको आंसर करना है। तो इसका रिजल्ट क्या होगा आप सभी बच्चों को बताना है। और एक एग्जाम्पल है आपके सामने, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है लिखा हुआ, ठीक है, और यहाँ पर कोई भी नंबर हो सकता है, बट इसको समझना है कि आखिर इसका आंसर हमें करना कैसे है।
ठीक है, तो क्वेश्चन कैसा भी हो सकता है, बट जब इस प्रकार से क्वेश्चन आएगा तो उसका आंसर आपको कैसे निकालना है। देखो यहाँ पर ये क्या करेगा, लेफ्ट साइड से, यानी कि लेफ्ट लिखा है तो लेफ्ट साइड से आपको देखने हैं, और यहाँ पर जो भी वर्ड लिखा गया है उसमें से लेफ्ट साइड से आपको यहाँ पर जो नंबर दिया है उतने लेटर आपको देखने हैं। तो यहाँ पर सेवन लेटर हमें देखने हैं लेफ्ट साइड से। तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर बनेगा लिब्रे ऑफ, ये बनेगा, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे कितने लेटर हैं। देखो यहाँ पर आपके सेवन लेटर हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, है ना। तो यहाँ पर सात यहाँ पर लेटर हैं, बस वही हमारा आंसर हो जाएगा। अगर यहाँ पर यही सवाल है और इसमें अगर राइट यहाँ पे लिख दिया जाए, राइट लिखने के बाद में फिर यहाँ पर आपसे पूछें और यहाँ पर कोई टेक्स्ट दे दिया जाए और फिर आपसे पूछें कि अब सही आंसर क्या होगा, कॉमा सात होगा अगर, तो हमें फिर राइट साइड से सात लेटर देख लेने हैं, राइट साइड से सात लेटर देख लेने हैं, इसको आपको ध्यान रखना है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट अब आपको बताना है। और यहाँ पर क्या पूछा है, कौन निम्न में कौन सा फंक्शन ट्रू ट्रू को फॉल्स और फॉल्स को ट्रू में बदल देता है। कौन सा फंक्शन ट्रू को फॉल्स और फॉल्स को ट्रू में बदल देता है, तो इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा। ऐसा कौन सा फंक्शन है जो वैल्यू ट्रू है अगर उसको फॉल्स कर देगा और अगर फॉल्स वैल्यू है तो उसको ट्रू कर देगा, ऐसा कौन सा फंक्शन है। तो वो फंक्शन कौन सा है, यहाँ पर सी हो जाएगा एन ओ टी नॉट, ठीक है, एन ओ टी नॉट ये फंक्शन है, ये क्या करेगा, ट्रू वैल्यू को फॉल्स और फॉल्स वैल्यू को ट्रू कर देगा। चलिए इसका भी हमने एक एग्जांपल लिया है इस क्लास में, तो आप उसे देखेंगे तो समझ में आएगा। जैसे कि यहाँ पर ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं और यहाँ पर पूछा एक्सेल समीकरण इक्वल नॉट, ठीक है। अब यहाँ पे दिया है टेन, उसके बाद में ग्रेटर देन इलेवन दिया गया है, तो इसका मान कितना होगा ये आपको बताना है। इसका मान कितना होगा बताइए। अब यहाँ पे इसका आंसर जीरो मिलेगा आपको, या आपको दस मिलेगा, या ट्रू मिलेगा, या फॉल्स मिलेगा, इसका आंसर क्या मिलेगा वो चीज़ आपको बतानी है। तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब होगा वो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हो जाएगा, ठीक है, ये बिल्कुल सही है, यानी कि ट्रू हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर ये ट्रू क्यों किया गया है, क्योंकि आपको पता है दस जो है वो बड़ा नहीं है ग्यारह से। अभी यहाँ पे जो लिखा हमारे सामने इसका मतलब ये होता है, इसका मतलब क्या होता है कि दस बड़ा है ग्यारह से, जबकि आपको पता है ये समीकरण गलत है, ये स्टेटमेंट सही नहीं है, क्योंकि दस जो है वो छोटा है। अगर इसको लिखेंगे तो आप कैसे लिखेंगे, यहाँ पर दस छोटा है इलेवन से, ठीक है, ऐसे लिखेंगे। ये चीज़ तो सही है बट ये चीज़ गलत है। लेकिन ये सही क्यों हो गया, क्योंकि इसके आगे नॉट लग गया। अब समझो जब नॉट लग गया तो ये क्या कहेगा, यानी कि ये कह रहा है कि दस बड़ा नहीं है ग्यारह से, इसका मतलब क्या हुआ, दस जो है वो ग्यारह से बड़ा नहीं है, और जब नहीं लग गया तो आपको पता है हाँ बिल्कुल सही बात है, तो ये ट्रू हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम एक बार एग्जाम्पल दिखाते हैं आपको Libreoffice कैल्क में, ताकि आपको इस चीज़ें समझ में आ जाए। जैसे यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं और यहाँ पर आपने लिखा है इक्वल, ठीक है, उसके बाद नॉट.
दस लिखा ग्रेटर देन ग्यारह। अब देखेंगे इसका जो आंसर आने वाला है वो ट्रू आने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जैसा कि हमने बताया नॉट लग गया और नॉट लगने से ये हो जाएगा कि ये दस जो है वो बड़ा नहीं है ग्यारह से, तो ये ट्रू वैल्यू को फॉल्स करेगा और फॉल्स वैल्यू को ट्रू करेगा। अभी वैल्यू हमारे पास ये फॉल्स है तो इसको क्या कर रहा है, ट्रू कर रहा है, क्योंकि हमने आगे नॉट लगा दिया है। ठीक है, इसको ध्यान रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट अब आपको बताना है और यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है, यहाँ पर आपसे पूछा गया है कैल्क में किसी सेल के कंटेंट को फॉर्मेट एज नंबर करने के लिए किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं। किसी कंटेंट को अगर फॉर्मेट एज नंबर में करना चाहते हैं तो किसका इस्तेमाल करेंगे, कौन सी शॉर्टकट की आप यूज करेंगे। और ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी शॉर्टकट की आपको आनी चाहिए। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा ऑप्शन पहला कंट्रोल शिफ्ट और वन। फॉर्मेट एज नंबर में करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट और वन आपको प्रेस करना होगा। ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट और वन आपको यहाँ पे प्रेस करना होगा। और यहाँ से आप देख सकते हैं सारे ऑप्शन यहाँ पे हैं, तो यहाँ से आप फॉर्मेट एज नंबर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर फॉर्मेट एज नंबर है, परसेंट में करना चाहते हैं तो कंट्रोल शिफ्ट और फाइव प्रेस कर सकते हैं परसेंट करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर ये सभी दिए गए हैं, यहाँ से आप इनको कर सकते हैं फॉर्मेटिंग टूल बार से। ठीक है, फॉर्मेटिंग टूल बार से ध्यान रखना है। और अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है वर्कबुक में वर्कशीटों का क्रम बदला जा सकता है। वर्कबुक में वर्कशीटों का क्रम बदला जा सकता है, बताइए जो वर्कशीट होती है Libreoffice कैल्क में क्या उसका क्रम आप बदल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। जैसे अभी आप देखेंगे यहाँ पर सीट वन है और यहाँ पर सीट टू है, मैंने एक और ऐड कर दी, एक और ऐड कर दी, तो क्या इनके क्रम को आप बदल सकते हैं, इनको आगे पीछे कर सकते हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो बिल्कुल आप कर सकते हैं, यहाँ पर आपका ट्रू हो जाएगा पहला ऑप्शन राइट। ठीक है, क्रम आप चेंज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है फार्मूला बार में एक्टिव सेल का नाम प्रदर्शित होता है, यानी कि जो एक्टिव सेल होती है उसका नाम कहाँ डिस्प्ले होता है, फार्मूला बार पर होता है। क्या ये सही है? तो ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि एक्टिव सेल का जो नाम होता है वो नेम बॉक्स में डिस्प्ले होता है, ना कि फार्मूला बार में। जैसे कि यहाँ पर देखेंगे अभी हमने ट्रू लिखा और ये एक्टिव सेल है हमारी, तो यहाँ पर जो इस सेल का नाम है वो कहाँ डिस्प्ले होगा, इस सेल का नाम आपको डिस्प्ले होगा नेम बॉक्स में। और नेम बॉक्स कहाँ है आप देख सकते हैं, ये रहा आपका नेम बॉक्स, यहाँ पे लिखा है we six, ये नेम बॉक्स होता है। और फार्मूला बार में यहाँ पर आपको फार्मूला दिखेगा, यानी कि जो सेल में कंटेंट लिखा है वो आपको डिस्प्ले होगा, ना कि उस सेल का नाम। उस सेल का जो नाम होगा वो नेम बॉक्स में आपको दिखेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, वो नेम बॉक्स में होगा। जैसे किसी सेल पे हम क्लिक करेंगे तो वो आपको कहाँ दिखेगा, नेम बॉक्स में दिखेगा, इसको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन आपको बताना है और यहाँ पर आपसे पूछा गया है।
अगर किसी सेल का फॉर्मेट डेट हो तो उसमें प्रविष्ट की गई संख्या डेट में उसकी, उसमें प्रविष्ट की गई संख्या को डेट माना जाता है। यानी कि किसी सेल का जो फॉर्मेट है वो डेट है, आपने उसका फॉर्मेट बदल दिया है, डेट के रूप में कर दिया है और आप कोई नंबर वहां पे डालेंगे तो वो डेट माना जाएगा। तो बिल्कुल जब आपने उस सेल का फॉर्मेट अगर डेट कर दिया है तो वहां पर कोई नंबर टाइप करेंगे तो वो डेट में कन्वर्ट हो जाएगा, तो बिल्कुल सही है, उसको डेट माना जाएगा, यहाँ पर ट्रू हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट अब आपको बताना है किसी सेल को एडिट करने की शॉर्टकट की क्या होती है। अगर आप किसी सेल को एडिट करना चाहते हैं तो उसके लिए कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं? तो करेक्ट आंसर आपका F2 होगा, यानी कि हम अगर किसी सेल को एडिट करना चाहते हैं तो F2 से एडिट कर सकते हैं। F2 आपको प्रेस करना है, सेल को हम एडिट कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट अब आपको बताना है और यहाँ पर आपसे पूछा है कैल्क में सबसे अंतिम रो पर जाने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं। ठीक है, कैल्क में सबसे अंतिम रो पर जाने के लिए कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं? तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, कंट्रोल के साथ में डाउन एरो। कैल्क में सबसे अंतिम रो पर हमें जाना है, सबसे लास्ट में अगर आप जाना चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ में आपको डाउन एरो प्रेस करना है, सबसे अंतिम आप रो पर आ जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, कैल्क में कुल कितने प्रकार के चार्ट इंसर्ट कर सकते हैं? टोटल चार्ट कितने प्रकार के आप डाल सकते हैं कैल्क प्रोग्राम में? और ये सभी कॉमन क्वेश्चन है, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको नहीं पता है तो आपको अच्छे से इन्हें पढ़ना है और अच्छे से इनको समझना है। ठीक है, कैल्क में कुल कितने प्रकार के चार्ट को इंसर्ट कर सकते हैं? तो हमने जैसा कि आपको बताया है Libreoffice कैल्क या Libreoffice राइटर या फिर इम्प्रेस, इसमें आप 10 प्रकार के चार्ट इंसर्ट कर सकते हैं। ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा, 10 प्रकार के चार्ट आप डाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है वीपीएन क्या है। ठीक है, यहां पर आपको बताना है वीपीएन क्या है। तो वीपीएन का मतलब होता है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। यहां पर क्या हो जाएगा, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क हो जाएगा आपका सही आंसर। और यहां पर आपसे पूछा गया है एफटीपी मूल रूप से एक डैश है, प्रोटोकॉल है, लैंग्वेज है, ब्राउजर या वेब पेज है, इसमें से कौन सा राइट आंसर है? तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन पहला, नियमों का सेट, यानी कि एक प्रोटोकॉल है। एफटीपी मूल रूप से क्या है, एक प्रोटोकॉल है। और एफटीपी का मतलब क्या होता है, फाइल ट्रांसफर। ठीक है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है आपके एफटीपी का पूरा नाम, इसको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर अगला आपसे पूछा गया है और यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, एसएसएल द्वारा सुरक्षित एसएमटीपी कनेक्शनों को कहा जाता है। जो कनेक्शन एसएसएल द्वारा सुरक्षित होते हैं ऐसे एसएमटीपी कनेक्शन को क्या कहते हैं?
तो सही जवाब यहाँ पे क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा यहाँ पर S M T P S. S M T P S simple mail transfer protocol होता है इसका पूरा नाम, और एस फॉर यहाँ पर हो जाएगा सिक्योर, जो कि एस एस एल द्वारा सुरक्षित होते हैं, सिक्योर होते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला आपको बताना है और यहाँ पर आपसे पूछा है निम्न में कौन सा ईमेल एड्रेस का भाग नहीं है? कौन सा ईमेल एड्रेस का भाग नहीं है बताएं। User name, domain name, at the rate का सिंबल या फिर प्रोटोकॉल। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? यूजर नेम, डोमेन नेम या एट द रेट, ये सभी पार्ट हैं ईमेल के, बट यहाँ पर प्रोटोकॉल आपका राइट आंसर होगा। ये ईमेल का भाग नहीं है। किसी भी ईमेल में क्या होता है, यूजर नेम होता है सबसे पहले, उसके बाद में एट द रेट का सिंबल होता है, और क्या होता है, और यहाँ पर उसका डोमेन नेम होता है। सॉरी, यहाँ पे क्या होता है, डोमेन नेम होता है। ठीक है, तो ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर आपको बताना है राउटर एक डैश समान कार्य करता है। राउटर किसके समान काम करता है? राउटर किसके समान कार्य करता है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, ब्रिज। राउटर ब्रिज के समान कार्य करता है। चलिए और अगला क्वेश्चन आपको बताना है ओएसआई रेफरेंस मॉडल में कुल कितनी लेयर होती हैं? ओएसआई रेफरेंस मॉडल में कुल कितनी लेयर होती हैं? टोटल लेयर आपको बतानी है ओएसआई रेफरेंस मॉडल में। ओएसआई का जैसा कि हमने कल आपको बताया था ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन इसका पूरा नाम होता है, तो ध्यान रखना है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। इसमें टोटल नंबर ऑफ लेयर कितनी होती है? सेवन होती हैं, ये भी आपको याद रखना है, टोटल लेयर सेवन होती हैं। क्वेश्चन नंबर अगला आपको बताना है इंटरनेट किसका सबसे प्रसिद्ध एग्जाम्पल है? इंटरनेट सबसे प्रसिद्ध किसका एग्जाम्पल है? बैन का है, लैन का है, मैन क्या है या फिर सैन का है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? इंटरनेट जो है वो वैन का सबसे प्रसिद्ध एग्जाम्पल है, यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क का सबसे प्रसिद्ध एग्जाम्पल है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा एक Web Browser नहीं है? इसमें से कौन सा एक Web Browser नहीं है? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा Google, option number B. Google एक सर्च इंजन है, ये आपका Web Browser नहीं है। क्वेश्चन नंबर 25 में बताना है पहला सर्च इंजन कौन सा था? पहला सर्च इंजन निम्न में से कौन सा है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा आर्ची। फर्स्ट सर्च इंजन कौन सा था? आर्ची था। और यहाँ पर आपसे पूछा गया है निम्न में कौन सा उस वेब सर्वर के पते को संदर्भित करता है जिस पर वेबसाइट की होस्टिंग की जाती है? ठीक है, हाइपरलिंक, यूआरएल, प्रोटोकॉल या फिर मैक एड्रेस। यहाँ पर कौन सा आपका करेक्ट आंसर होगा 26 में? कौन सा उस वेब सर्वर के पते को संदर्भित करता है? तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यूआरएल। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपको बताना है और यहाँ पर आपसे पूछा है फेसबुक एक ई कॉमर्स साइट है। फेसबुक एक ई कॉमर्स साइट है, ट्रू है कि फॉल्स?
तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, ये फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है फेसबुक एक सोशल नेटवर्किंग साइट है, ना कि ई कॉमर्स साइट है। तो ये हो जाएगा आपका फॉल्स। अगला क्वेश्चन आपको बताना है और यहाँ पर आपसे पूछा गया है केवाईसी का मतलब क्या होता है। केवाईसी का मतलब क्या होता है? केवाईसी का मतलब होता है नो योर कस्टमर, है ना, नो योर कस्टमर। तो ऑप्शन हो जाएगा हमारा पहला नो योर कस्टमर। अगला क्वेश्चन बताना है आपको 29 में और यहाँ पर क्या पूछा है, निम्न में कौन सी की स्पेलिंग चेक करने के लिए प्रयुक्त होती है? स्पेलिंग चेक करने के लिए कौन सी की का इस्तेमाल होता है, बताएं। स्पेलिंग चेक करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की आप इस्तेमाल करते हैं? तो आपको पता है स्पेलिंग चेक करने के लिए F7 का इस्तेमाल होता है, F7। और अगर आपसे पूछे कि ऑटोमेटिक स्पेल चेक करने की शॉर्टकट की क्या है, तब हो जाएगा शिफ्ट के साथ में F7, shift के साथ में F7 हो जाएगा ऑटोमेटिक चेक करने के लिए। और केवल स्पेलिंग चेक की शॉर्टकट की अगर पूछें तो F7 हो जाएगा फिर आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर अगला आपको बताना है और यहाँ पर क्या पूछा, स्लाइड हैंडआउट को प्रिंट करने के लिए मेनू से डैश का चयन करेंगे। यानी कि अगर आप स्लाइड हैंडआउट को प्रिंट करना चाहते हैं तो आप कैसे प्रिंट करेंगे, पहले कहाँ जाएंगे फिर कहाँ जाएंगे, ये ऐसे आपको बताने हैं। यानी कि पहले व्यू में जाएंगे, फिर हैंडआउट पे जाएंगे, फिर फाइल पे जाएंगे, फिर हैंडआउट पे जाएंगे, या फाइल से प्रिंट में जाएंगे या व्यू से प्रिंट में जाएंगे। तो सबसे पहले हमें कहाँ फाइल में आना है और फाइल आने के बाद में प्रिंट पर जाना है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अब अगला आपको बताना है और यहाँ पर आपसे पूछा है पावर पॉइंट स्लाइडों में इनमें से क्या सम्मिलित किया जा सकता है। यानी कि पावर पॉइंट स्लाइडों में इनमें से आप क्या सम्मिलित कर सकते हैं, पिक्चर कर सकते हैं, ग्राफ कर सकते हैं, टेक्स्ट कर सकते हैं या ऑल ऑफ these, ये सभी शामिल कर सकते हैं। इसमें से कौन सा हो जाएगा correct answer? All of these का, ये सभी उपरोक्त सभी हो जाएगा हमारा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आपको बताना है और यहाँ पर क्या पूछा है, हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम में कौन से सिंबल प्रयुक्त होते हैं। हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम में कौन से सिंबल प्रयुक्त होते हैं? 32 में कौन सा राइट आंसर है? हेक्साडेसिमल नंबर का आधार कितना होता है, बेस कितना होता है, तो आपको पता है 16 होता है। और इसमें सिंबल कौन से होते हैं, तो इसमें 0 से 9 तक के सिंबल होते हैं और ए से एफ तक के सिंबल होते हैं। इसका जो बेस अगर आपसे पूछें तो वो कितना होता है, 16 होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, 16 होता है। क्वेश्चन नंबर अगला आपको बताना है, कैल्क में 10 की पावर 4 का सही मूल्यांकन करने के लिए वाक्य रचना क्या हो सकती है। यानी कि 10 की पावर 4 की वाक्य रचना, यहाँ इनमें से कौन सा करेक्ट हो सकता है, आपको आंसर करना है। राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा, इक्वल पावर, ठीक है। उसके बाद में आपको दस कामा चार लिखना है, इसका मतलब हो जाएगा 10 की पावर 4, ठीक है, इसका मतलब हो जाएगा 10 की पावर 4। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट अब आपको बताना है और यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, कैल्क में फंक्शन विजार्ड ओपन करने की शॉर्टकट की आपको बतानी है। कैल्क में अगर फंक्शन विजार्ड ओपन करना है तो क्या शॉर्टकट की आप यूज करेंगे? फंक्शन विजार्ड की शॉर्टकट की क्या होती है, कंट्रोल के साथ में F2 आपको प्रेस करना है, कंट्रोल के साथ में F2 आपको दबाना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट अब आपको बताना है और यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, कैल्क में grid line by default print होती हैं। जब आप कैल्क में जो भी बनाते हैं, कोई सीट आपने बनाई है उसमें प्रिंट करना है उसको, और जब आप प्रिंट करते हैं तो उसमें ग्रिड लाइन जो होती है वो अपने आप प्रिंट होती हैं, बाय डिफॉल्ट प्रिंट होती हैं। क्या ये सही है? देखिए जब आप कैल्क में आते हैं यहाँ पर आपको लाइनें दिखाई दे रही हैं ना, ये जो सेल आप देख रहे हैं यहाँ पे कॉलम एंड रो होती हैं, लाइनें आपको दिख रही हैं, तो ये होती हैं आपकी ग्रिड लाइंस। क्या जब आप प्रिंट करते हैं तो ये ग्रिड लाइंस प्रिंट होती हैं बाय डिफॉल्ट या फिर नहीं होती हैं? तो ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि grid lines by default print नहीं होती हैं। जब कैल्क में आप इसको प्रिंट करेंगे तो यहाँ पर जो ग्रिड लाइन होगी वो प्रिंट नहीं होंगी, ठीक है, इसको ध्यान रखना है। ग्रिड लाइंस आपके प्रिंट नहीं होंगी। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बिल्कुल ब्लैंक, अभी मैंने इसका प्रीव्यू लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल ब्लैंक आ रहा है, यानी कि जो ग्रिड लाइंस होती हैं वो बाय डिफॉल्ट प्रिंट नहीं होती हैं। बट हाँ, अगर इनको आप प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रिंट कर सकते हैं। बट अगर इसमें कोई टेबल आप इंसर्ट करते हैं, यहाँ पर जब कोई टेबल आप डाल देते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर एक टेबल को डाल दिया है, यहाँ पे मैंने अलग सी बॉर्डर लगा दिए हैं। अब अगर हम इसको प्रिंट लेंगे आ, तो इसमें ये बॉर्डर हमारा साथ में प्रिंट होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है, ग्रिड लाइंस बाय डिफॉल्ट आपके प्रिंट नहीं होती हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर वी करेक्ट हो जाएगा, ये फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। और आज की क्लास बस यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बच्चों को क्लास पसंद आई होगी। क्लास अच्छी लगी हो उसको लाइक शेयर जरूर करें, और जो भी साथी चैनल पर नए हैं आप लोग सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी ऑन करें ताकि नोटिफिकेशन भी आप सभी बच्चों को मिलता रहे। और आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, thank you, good night to all.